Hello beautiful souls, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज रीडिंग लेकर आई हूँ जो कि सितंबर 2023 के लिए है। आज की रीडिंग कैंसर यानी कि कर्क राशि वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज रीडिंग है, सो ये रीडिंग कहीं ना कहीं आप सबसे रेजोनेट ज़रूर होगी। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए-नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात 8 बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। इस रीडिंग को आप सन राइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका ज़ोडिएक है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। सो आइए जानते हैं ये सितंबर का महीना कैंसर पीपल आप लोगों के लिए क्या लेकर आया है। आइए जानते हैं कैंसर पीपल ये सितंबर का महीना आपके लिए क्या लेकर आया है। लेट्स सी कैंसर पीपल, ये सितंबर का महीना आपके लिए क्या लेकर आया है। तो पहला कार्ड है एस ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। The next is two of fire का कार्ड है। The next card over here is nine of cups का कार्ड है। The next card is king of pentacles का कार्ड है। The next card is queen of fire का कार्ड है। The next card is nine of fire का कार्ड है। The next card is ego का कार्ड है। The next card over here is six of cups का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। ओके, सो कैंसर पीपल, आप लोग ये बात तो बेहतर जानते हैं कि आप एक वाटर साइन पर्सनालिटी हैं। इस मंथ में आप अपनी पर्सनालिटी के अकॉर्डिंग ही एक्ट करने वाले हैं। मतलब आपका जो ज़ोडिएक साइन का एलिमेंट है, आप एक वाटर साइन पर्सनालिटी की तरह ही एक्ट करेंगे। वही इमोशनली आप हाई रहेंगे, ठीक है, दूसरों के प्रति कंपैशनेट रहेंगे, वो एनर्जीज आपकी मेंटेन रहेंगी। यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है, आप दूसरों के बारे में इस मंथ में ज़्यादा सोचने वाले हैं, ठीक है, और आप साइकिक एबिलिटीज़ को भी गेन करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। मतलब कुछ चीज़ें होने से पहले ही आपको किसी चीज़ का आभास हो जाना, ऐसा आपको इस मंथ में ज़रूर महसूस होगा। आप अपने खुशियों को सैक्रिफाइस करने में पीछे नहीं हटेंगे। ये एनर्जी को अपनाना नहीं चाहिए। अगर आप सेल्फ लव नहीं कर पाएंगे या सेल्फ नर्चरिंग एनर्जीज में नहीं रह पाएंगे तो दूसरे के लिए भी आप कुछ खास कर नहीं पाएंगे, ठीक है। दूसरों की केयर करने से रोक नहीं रही हूँ आपको मैं, बट अपनी केयर करना नहीं भूलना है आपको। अपनी इंट्यूशन पर इस मंथ में आपको ट्रस्ट करना चाहिए। आपकी फैमिली, आपके फ्रेंड्स के लिए जो आपका प्यार है वो इस मंथ में गहरा होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर एस ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। इस मंथ में आपके पास बहुत ही ब्रिलियंट आइडियाज होंगे और उन आइडियाज को आप इम्प्लीमेंट करेंगे। आपको सक्सेस तभी मिलेगी अगर आपका जो आइडिया है वो बिल्कुल ठीक है। अगर आपके प्लान में कोई भी चेंजेस की ज़रूरत है तो आपको उस तरह की सक्सेस नहीं मिल पाएगी। इस मंथ में आप जो भी ऑब्स्टिकल्स फेस करेंगे आप उन्हें बहुत इजीली ओवरकम कर लेंगे। बस ईश्वर पर भरोसा रखिएगा, हर एक चीज़ आपके लिए काम करेगी। और जो आप किसी के लिए फील करते हैं या अपनी लाइफ को लेकर कुछ फील कर रहे हैं तो सामने वाले पर्सन से क्लियरली कम्युनिकेट कीजिएगा। आप अपनी लाइफ का चार्ज अपने हाथ में ले पाएंगे, अपनी लाइफ को अपने तरीके से आप चलाना चाहते हैं, इस मंथ में वो चीज़ पॉसिबल है आपके लिए। Okay, the next is two of cup, sorry two of fire का कार्ड है। इस मंथ में आपको पारदर्शिता रखनी है, जो भी फैसले लेने हैं अपने फ्यूचर को दिमाग में रखते हुए फैसले लेने हैं। इस मंथ में आपको कुछ बोल्ड चॉइसेस बनानी होंगी, कुछ एम्बिशियस चॉइसेस बनानी होंगी। इस मंथ में अगर आप किसी के साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ऐसे किसी पर्सन के साथ पार्टनरशिप कीजिएगा जिसके सपने आपके जैसे हों। ऐसा ना हो कि बहुत एक्सट्रीमली डिफरेंट पर्सनालिटी के साथ आप पार्टनरशिप कर लें। और ये पार्टनरशिप सिर्फ मैं आपको रिलेशनशिप की टर्म्स में नहीं कह रही हूँ, आपके बिजनेस की टर्म्स में भी, या फिर आप कोई भी काम कर रहे हैं, किसी को साथ लेकर कर रहे हैं, तो ऐसे पर्सन को अपने साथ लेकर चलिएगा जिसके सपने आपके जैसे हों, ठीक है। और आगे की ओर बढ़ते रहना है, रुकना आपको बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है। इस मंथ में आपकी जो इच्छाएं हैं वो डेफिनेटली पूर्ण होंगी, आपकी विशेस पूरी होती हुई इस मंथ में नजर आ रही हैं। आपके सपने इस मंथ में रियलिटी बनेंगे, ये आपके लिए मैजिकल टाइम साबित होगा।
गुड लक आपको सपोर्ट करने वाला है। यूनिवर्स पर फेथ रखिए, हर एक चीज़ आपकी लाइफ के अंदर पॉसिबल है इस मंथ में, ठीक है। जिन इमोशंस को आप जीना भूल गए थे, आपको ऐसा लगा था कि वो इमोशंस अब ड्रेन हो गए हैं, उन इमोशंस को जीने का मौका भी आपको डेफिनेटली मिलेगा। यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में आप दूसरों के प्रति कंपैशनेट तो रहने ही वाले हैं, लेकिन अपने जो भी आपके आसपास के काम हैं उन्हें फिनिश करने की कोशिश कीजिएगा। आपका जो ऑरा है वो बहुत ही कैरिज्मेटिक रहने वाला है। इस मंथ में आप बहुत ही ज़्यादा ग्राउंडेड रहने वाले हैं। आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगी। इस मंथ में आपको फाइनेंशियल सिक्योरिटी मिलती हुई नज़र आ रही है। आप जिस चीज़ में हाथ डालेंगे वो चीज़ सोना बन जाएगी, मतलब हर एक चीज़ में कामयाबी मिलेगी। हर एक चीज़ आपके लिए बहुत ब्यूटीफुली निकल कर आएगी। आपको आपके पेरेंट्स से या आपके जो पार्टनर है उनसे सपोर्ट मिल सकती है, ठीक है। और आपके साथ कोई ऐसा पर्सन जुड़ सकता है जो आपको आपके करियर में बूस्ट करे, ठीक है। यहाँ पर क्वीन ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में आप अपने ब्रिलियंस का बहुत अच्छे से इस्तेमाल करने वाले हैं। अपने टैलेंट्स को बाहर निकालने की कोशिश कीजिएगा। यूनिडायरेक्शनल आप रहेंगे, मतलब जब आप एक डायरेक्शन में चलना शुरू कर देंगे तो आप अपनी डायरेक्शन बार-बार चेंज करते हुए मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं। बहुत ही इंडिपेंडेंट एनर्जीज में आप रहने वाले हैं। अपने आप को कंट्रोल करना, अपनी लाइफ को कंट्रोल करना, ये सब चीज़ें आपके अपने हाथ में रहने वाली हैं। आपको इस महीने में फील होगा कि ऐसा कुछ नहीं है दुनिया में जो आप नहीं कर सकते हैं, सिर्फ खुद पर यकीन होना चाहिए। और इस मंथ में आपको अपने ऊपर सबसे ज़्यादा फेथ रहने वाला है। आपको ऐसा फील होगा कि हमें कभी भी अपने सपनों को या अपनी इच्छाओं को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, खुद को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। अपने सपनों को इंसान खुद ही पूरा कर सकता है, ठीक है, लेकिन उसमें मेहनत और शिद्दत की ज़रूरत होती है। इस मंथ में आपको अपने पर्सनल लाइफ और करियर लाइफ के बीच में एक बैलेंस एस्टैब्लिश करने की ज़रूरत है। यहाँ पर नाइन ऑफ फायर का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में आप मुझे काफ़ी डिफेंसिव या ऑफेंसिव नज़र आ रहे हैं। अपने आसपास वाले लोगों पर आप बिल्कुल भी यकीन नहीं करेंगे, ठीक है। आप थोड़े से सिक्रेटिव रहेंगे। अपने आप को प्रिपेयर कीजिएगा, जो आपने क्रिएट किया, जहाँ पर आपने मेहनत की है, उसे सेव करने की। अगर आप किसी जगह पर आकर अटक जाते हैं तो एंजल से हेल्प मांगिएगा, आपको हेल्प ज़रूर मिलेगी, ठीक है। इस मंथ में आप अपने घर पर कोई पेट लेकर आना चाहते हैं तो उसकी एनर्जी भी बहुत हाई है। यहाँ पर ईगो का कार्ड है। देखिए, जब लाइफ के अंदर सब कुछ अच्छा हो रहा होता है ना, तो ईश्वर टेस्ट लेते हैं हमारा, और वो टेस्ट क्या होता है, हमारे अंदर ईगो उत्पन्न हो जाती है। अब हम ईगो के साथ ऑपरेट करेंगे तो ये जो अच्छा वक्त आ रहा है ये वक्त बदल जाएगा, हम दोबारा डाउनफॉल एक्सपीरियंस करना शुरू कर देंगे।
ऐसा ही कुछ आपके साथ होने जा रहा है। इस मंथ में आपकी ईगो हाई हो सकती है। जिन लोगों ने आपको पास्ट में हर्ट किया, आप उनके साथ ईगोइस्टिक हो सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। ये जो ईगो है ये एक इल्यूजन है, आप इसमें ट्रैप हो जाएंगे, ठीक है। अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको खुद उठानी है और चॉइसेस बनानी है। आपको अगर कोई एडिक्शंस हैं या अनहेल्दी हैबिट्स हैं तो उन्हें छोड़ने का वक्त इस मंथ में है। और ऐसा भी हो सकता है कि आपके अंदर कुछ ऐसी आदतें उत्पन्न हो जाएं, तो इन आदतों को भी उत्पन्न नहीं होने देना है, because इसका मतलब ये होता है कि राहु की एनर्जी आपके ऊपर हावी हो गई है। अगर आपको किसी चीज़ की एडिक्शन होती है या आप अनहेल्दी हैबिट्स को फॉलो करते हैं तो यहाँ पर सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में आप अपने पास्ट से कनेक्ट होते हुए नजर आ रहे हैं। या तो आप अपने उन सपनों से कनेक्ट होंगे जो सपने आप पूरे नहीं कर पाए अपने, और उन्हें पूरा करने का आपको मौका मिलेगा, या फिर कुछ ऐसे लोग आपकी लाइफ में वापस आ सकते हैं जिन लोगों से आपका जो कांटेक्ट है वो बहुत पहले से टूट चुका है, ठीक है। आप चेरिश करेंगे अपने उन मोमेंट्स को जो आपने पहले बिताए हैं, ठीक है। पास्ट आपको बहुत ज़्यादा याद भी आएगा और अपने बच्चों के साथ, अगर आपके बच्चे हैं तो उनके साथ आप एक अच्छा टाइम स्पेंड करते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। बच्चों के लिए कुछ इनिशिएटिव लेते हुए आप नज़र आ रहे हैं। ओके, सो I hope आपको ये जनरलाइज्ड एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी कैंसर पीपल। आइए अब हम जानते हैं कि ये जो मंथ है ये आपकी लव लाइफ के लिए क्या लेकर आया है। कैंसर पीपल, ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं। कैंसर पीपल, ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। कैंसर पीपल, ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। तो पहला कार्ड है यहाँ पर स्ट्रेंथ का कार्ड है। The next card over here is awakening का कार्ड है। The next card over here is the empress का कार्ड है। The next card over here is ace of fire का कार्ड है। The next card is queen of swords का कार्ड है। The next card is knight of fire का कार्ड है। The next card is ace of cups का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर टू ऑफ फायर का कार्ड है। सबसे पहले कैंसर पीपल, हम उन लोगों के बारे में बात करेंगे जो अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट स्टेट में है। जैसे ही ये मंथ शुरू होगा तो आप अपने लव लाइफ में बहुत ही ज़्यादा अटका हुआ महसूस करेंगे। आपको ये फील होगा कि आपकी लव लाइफ पर अब आपका कंट्रोल नहीं बन सकता है और ये चीज़ें अब अटक गई हैं। लेकिन आप एक्चुअली एक्शन में आएंगे और this will be after sixth, ठीक है, छह तारीख के बाद आप एक्शन में आ जाएंगे आपकी लव लाइफ को लेकर। आपको ऐसा लगेगा ये जो आपका रिश्ता है ये तो आपका अपना रिश्ता है, आप किसी और की वजह से इस रिश्ते को क्यों छोड़ें। आपके पार्टनर आपकी बात नहीं सुन रहे हैं आज के टाइम पर, तो उसके पीछे कोई कारण भी तो होगा। आपके पार्टनर बिना आपके साथ कुछ डिस्कस किए हुए कभी एक छोटा सा डिसीजन नहीं लेते थे। आज उन्होंने ये डिसाइड कर लिया है कि वो अपनी लाइफ अकेले जिएंगे, ठीक है। तो ये कैसे हो रहा है इसके बारे में आप सोचेंगे भी और उसके लिए कुछ स्टेप्स भी लेने वाले हैं। तो आपको एक नई डायरेक्शन मिलेगी और उस डायरेक्शन में बढ़ते हुए आप कॉन्फिडेंट हो जाएंगे कि अब आपका रिलेशनशिप अच्छा हो सकता है। इस डायरेक्शन का मतलब ये नहीं है कि आप अपने पार्टनर को खुद से कांटेक्ट करेंगे। इस डायरेक्शन का मतलब ये है कि कुछ ऐसा होने वाला है जहां पर आपको आपके पार्टनर की एनर्जीज का एहसास होगा और फिर आपको ये समझ आएगा कि अब थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है। आप अपनी कंप्लीट स्ट्रेंथ में आ जाएंगे। हो सकता है आप किसी से काउंसलिंग लें, उस तरह की एनर्जीज भी नजर आ रही हैं। बट ये जो नई डायरेक्शन आपको मिलेगी, जो ये नई गाइडेंस मिलेगी, इस में आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट होंगे और ये एक बहुत ही बोल्ड स्टेप होगा और आप इस बोल्ड स्टेप को अपना लेंगे। यहाँ पर एक चीज़ और नज़र आ रही है, आपने अभी तक अपने पार्टनर को बातों से समझाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की है, लेकिन आपके पार्टनर ने आपकी एक भी बात नहीं सुनी, ठीक है। तो आप अपने एक्सपीरियंस को अब इम्प्लीमेंट करेंगे कि बातचीत नहीं करनी है, एनर्जीज को चेंज करना है और आप फ्यूचर के लिए कुछ स्टेप्स लेने वाले हैं, उससे फ़ायदा होगा आपको। आपके पार्टनर की एनर्जीज इसी मंथ से धीरे-धीरे चेंज होनी शुरू हो जाएंगी और आपकी तरफ को इंक्लाइंड होंगी। हो सकता है कि जो आपके पार्टनर हैं वो इस मंथ के एंड में आपको कोई प्रपोजल दे दें। अगर ये चीज़ नहीं पॉसिबल होगी तो नेक्स्ट मंथ की स्टार्टिंग में ये चीज़ आपके लिए पॉसिबल डेफिनेटली होगी, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी एनर्जीज हैं, लेकिन स्टेप्स आपको लेने होंगे इस मंथ, ठीक है। बहुत अच्छा टाइम है आपके लिए, आपकी विश पूरी हो सकती है, आपकी जो पार्टनरशिप आप अपने पार्टनर के साथ चाहते हैं वो डेफिनेटली बन सकती है। ओके, सो I hope आपको ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। अब हम उन लोगों के बारे में बात करेंगे जो अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में है। देखिए, इस मंथ की स्टार्टिंग में आपको आपके पार्टनर का बिहेवियर बिल्कुल समझ नहीं आएगा। आपके पार्टनर क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, वो आपके साथ इमोशनली तो कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, ऐसा आपको फील होगा, ठीक है। बट थोड़ा सा टाइम दीजिएगा अपने इस रिलेशनशिप को। इस मंथ में अगर आप ऑलरेडी मैरिड हैं तो आपके रिश्ते में सबसे बड़ा टर्न ट्विस्ट ये आने वाला है कि हो सकता है कि आप कंसीव कर लें, ठीक है। अगर आप एक फीमेल हैं तो कंसीव कर लें, और अगर आप मेल हैं तो आपकी पार्टनर से आपको ये गुड न्यूज़ मिल सकती है। तो उससे क्या होगा, आपका ये रिलेशनशिप स्ट्रेंथ की एनर्जीज की ओर बढ़ेगा। जो लोग अभी भी मैरिड नहीं हैं, ठीक है, उनके केस में क्या है, आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप के लिए कुछ एक्शंस लेंगे, लेकिन आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल रहने वाले हैं। आपको ऐसा लगेगा कि ये कुछ आपके पार्टनर आपसे कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चाह तो नहीं रहे हैं जो वो ये सारी चीज़ें आपके लिए कर रहे हैं। थोड़ा सा ट्रस्ट इश्यूज वाली सिचुएशन क्रिएट होगी, लेकिन आप अपने पार्टनर पर रिलाई कर सकते हैं। ये आपका रिश्ता इस मंथ में एक नई डायरेक्शन की ओर बढ़ रहा है। इस डायरेक्शन में आपके पार्टनर भी पैशनेट होंगे, तो आप भी अपने इस रिश्ते को लेकर थोड़ी सी जील दिखाइएगा, पैशनेट हो जाइएगा। आप और आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप में इमोशनली बहुत क्लोज इस मंथ में आने वाले हैं। आपका जो ये रिलेशनशिप है इस मंथ के बाद बहुत अच्छा हो जाएगा। ओके, सो ये है आपकी एनर्जीज। I hope आपको भी ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो अभी तक सिंगल हैं, कैंसर पीपल। इस मंथ में आपको कोई प्रपोजल आ सकता है, लेकिन ये एक अरेंज मैरिज के फॉर्म में होगा, लेकिन आप इस पर्सन को पहले से जानते भी होंगे, ठीक है, पेरेंट्स के थ्रू या किसी रिलेटिव के थ्रू ये रिश्ता आपको आएगा, लेकिन आप इस पर्सन को पहले से जानते होंगे। इस पर्सन के साथ आपके कुछ अच्छे एक्सपीरियंसेस भी रहे होंगे, तो आपको ऐसा लगेगा कि ये वो पर्सन है जिसके साथ आप अपने ड्रीम्स को पूरा कर सकते हैं। तो इस मंथ में मैं ऐसा तो नहीं कहूँगी कि आपकी शादी फिक्स हो जाएगी, लेकिन इस रिश्ते में आपको इस पर्सन से बात करने का मौका ज़रूर मिल जाएगा। स्टार्टिंग में थोड़ा ऐसा रहने वाला है कि जैसे अटक गए हैं, कोई प्रपोजल नहीं आ रहा है, जिस तरह से आप चाह रहे हैं वैसा कोई प्रपोजल नहीं आ रहा है, इस तरह की एनर्जीज थोड़ी सी चलेंगी। मदर फिगर आपकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है, तो उनकी बात को सुनिएगा, ठीक है। वो कोई भी मदर फिगर हो सकती है, आपकी कोई जैसे घर में चाची हैं, कोई बड़ी ताई हैं, या फिर आपके भाभी हैं, उनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपकी मदर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। जो पर्सन जिसके साथ आपकी मुलाकात होगी और उसके साथ आप एक प्यार के बंधन में बंधते हुए नजर आ रहे हैं, उसके ज़ोडिएक साइंस यहाँ पर मुझे नजर आ रहे हैं, वो है Aries, Leo, Sagittarius. Okay, so I hope आपको भी आपकी लव लाइफ की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं कि ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपका करियर किस तरह का होगा कैंसर पीपल, आइए जानते हैं ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। तो पहला कार्ड है बैलेंस का कार्ड है, और देखते हैं the empress का कार्ड है कैंसर पीपल, और देखते हैं।
The next card for you is three of swords का कार्ड है। The next card is page of cups का कार्ड है। The next card is three of pentacles का कार्ड है। The next card over here is ace of swords का कार्ड है। The next card is six of cups का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर जस्टिस का कार्ड है। सो, अगर मैं यहाँ पर आपके करियर की एनर्जीज देखूँ तो स्टार्टिंग में तो आप बहुत ज़्यादा डिसहार्टेंड रहने वाले हैं। आपको ये फील होगा कि आपके करियर के अंदर तो कुछ भी अच्छा नहीं हो सकता है। आपके करियर में तो जिस तरीके की आप एडवांसमेंट चाहते हैं वैसी कभी एस्टैब्लिश ही नहीं हो पाएगी। ठीक है, ये आपको एक वहम है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। इस मंथ में आपको कोई ऐसा प्रपोजल मिलेगा आपके करियर के रिगार्ड में जो आपको इमोशनल कंटेंटमेंट देगा, जिस प्रपोजल की वजह से आप अपने आप में बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फाइड फील करेंगे। ठीक है, तो इस मंथ में आपका जो करियर के रिगार्ड की जो भी टेंशन्स हैं उन्हें आप दूर कर दीजिए। थोड़ा टाइम टफ ज़रूर हो सकता है, लेकिन आपके करियर के अंदर एक बैलेंस ज़रूर एस्टैब्लिश होगा। आपके घर का कोई पर्सन आपको आपके करियर में गाइडेंस देने वाला है, उस पर्सन की बात को इग्नोर मत कीजिएगा। इस मंथ में ये जो प्रपोजल आपको मिलेगा इससे आप अपने करियर का चार्ज अपने हाथ में ले पाएंगे। जिस तरीके से आप अपने करियर की एनर्जीज को इमेजिन कर रहे थे, ये अपॉर्चुनिटी आपको उस डायरेक्शन में लेकर जाएगी। ठीक है, हो सकता है कि पास्ट का कोई पर्सन आपसे कनेक्ट करे और वो आपके करियर में एडवांसमेंट में आपकी मदद करे। ठीक है, तो उस पर्सन की बात को भी ज़रूर सुनना है। हो सकता है कि आपका कोई पास्ट फ्रेंड हो और उसने कोई बिजनेस खोला हो और वो आपको ऑफर करे कि आप उस बिजनेस में इन्वॉल्व हो जाइए, तो सोचना नहीं है, बिल्कुल इन्वॉल्व होना है और ईमानदारी से। ठीक है, सामने वाला पर्सन भी आपके साथ ईमानदारी ही शो करेगा, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। आपके करियर के अंदर यूनिवर्स की तरफ से आपके साथ जस्टिस किया जाएगा। अगर आपको अभी तक कोई जॉब नहीं मिल रही है तो जॉब बहुत जल्द मिल जाएगी। अपने करियर को बैलेंस करने की कोशिश कीजिएगा, इतने ज़्यादा डिसहार्टन मत हो जाइएगा कि आप अपने करियर में एक भी मूव लेने से घबराने लगें। इस मंथ में अपने करियर को लेकर एक्शन लेना है, अपने सपनों को आप साकार कर पाएंगे, अपनी क्रिएटिविटी को बाहर निकालिएगा। अगर आप एक जॉब में हैं जहां पर आप एक टीम के साथ एसोसिएटेड हैं तो टीम के साथ मिलकर काम करने की कोशिश कीजिएगा, तभी आपको सक्सेस भी मिलेगी। और क्वालिटी ऑफ वर्क पर काम करना है, क्वांटिटी ऑफ वर्क पर काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, सो I hope आपको ये भी एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी।
आइए जानते हैं कैंसर पीपल ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। ये महीना आपकी हेल्थ के लिए क्या लेकर आ रहा है। तो यहाँ पर पेज ऑफ फायर का कार्ड है। The next card is king of fire का कार्ड है। The next card over here is page of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर एट ऑफ कप्स का कार्ड है। देखिए, अगर आपकी कोई बहुत पुरानी बीमारी है जिसकी वजह से आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपकी ये बीमारी ठीक ही नहीं हो रही है, तो इस मंथ में आपको इस बीमारी से छुटकारा ज़रूर मिलेगा या कोई रास्ता मिल जाएगा या आपको कोई ऐसी मेडिसिन मिल जाएगी जिससे कि आपकी ये बीमारी ठीक हो सकती है। लेकिन इस मंथ में आपकी हेल्थ तो अच्छी होगी ही, लेकिन हेल्थ के रिगार्ड में कुछ बोल्ड चॉइसेस आपको बनानी होंगी। ऐसा मत कीजिएगा यहाँ से भी दवाई ले ली, वहाँ से भी दवाई ले ली, ये भी कर लिया, वो भी कर लिया, वो मिक्सचर क्रिएट हो जाएगा। वो चीज़ मत कीजिएगा। एंड वन मोर थिंग, इस मंथ में आपको बीपी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम अगर है तो वो बढ़ सकती है, उसकी एनर्जीज यहाँ पर हाई नजर आ रही है। अदरवाइज कोई ऐसी मेजर प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। ओके, सो I hope आपको ये भी एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। आइए जानते हैं कैंसर पीपल ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहने वाला है। क्या आप इस मंथ में फ्यूचर में इन्वेस्ट कर पाएंगे? क्या इस मंथ में आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? आइए जानते हैं ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का होगा। फोर ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, नाइन ऑफ फायर का कार्ड है, एट ऑफ फायर का कार्ड है यहाँ पर। The next card is two of swords का कार्ड है, नाइट ऑफ फायर का कार्ड है, the star का कार्ड है। The next card is six of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर सेवन ऑफ फायर का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में आपको चाहे मैं कह भी लूं कि ध्यान से इन्वेस्ट कीजिएगा, बट आप नहीं कर पाएंगे इस तरह से। आपके अंदर ना बहुत ज़्यादा पैशन रहने वाला है कि आपको इन्वेस्टमेंट करनी ही करनी है। आपको जो पुराने लॉसेस हैं वो भूल जाएंगे आप, आपको ऐसा लगेगा कि वो वक्त ही खराब था। अब आप अगर इन्वेस्ट करते हैं तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, खुद पर यकीन रखिए, खुद रिसर्च वर्क कीजिए और उसके बाद इन्वेस्ट कीजिए। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप ना सलाह लेने की कोशिश करेंगे, आप एडवाइस लेने की कोशिश करेंगे। जो पर्सन आपको एडवाइस देगा उसके अंदर एक जेलसी फैक्टर आपको लेकर डेवलप हो जाएगा और वो पर्सन आपके पैसे ना गलत जगह पर इन्वेस्ट करवा देगा। इसलिए आपको किसी पर इस तरह का यकीन नहीं करना है। दूसरी चीज, इस मंथ में आप अगर इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, आपने सोच लिया कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी है, तो थोड़ा सा मेडिटेट कर लीजिए, अपने डिसीजन को रिव्यू कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ, इस मंथ में की गई इन्वेस्टमेंट आपको बैलेंस में लेकर आ सकती है। आपका कोई कर्जा है तो वो कर्जा आप चुका पाएंगे इसी इन्वेस्टमेंट से, लेकिन बहुत सोच समझ कर इन्वेस्टमेंट करनी है। अगर किसी को बता बता कर आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं आपके आसपास वाले लोगों को, तो लोग जेलस फील करेंगे, आपके इस काम पर रोक लग सकती है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर बात करें घर की, तो इस मंथ में आप अपना ड्रीम हाउस बना सकते हैं, लेकिन वो भी आपको सीक्रेटिव फॉर्म में रखना है। मतलब अगर आप घर बना रहे हैं तो आपके जो इमीडिएट फैमिली मेंबर्स हैं उन्हीं को ही पता होना चाहिए, दूर अपने रिलेटिव्स को और ऐसे लोगों को बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप कोई लैंड लेकर रखना चाहते हैं, आप सीक्रेटिव फॉर्म में लेकर रख सकते हैं। कोई फ्लैट लेना चाहते हैं, ठीक है, कोई शॉप लेना चाहते हैं, गैराज लेना चाहते हैं, डेफिनेटली आप लेकर रख सकते हैं, कोई इसमें इशू नहीं है। शॉप रन भी कर सकते हैं आप लेकर, और गैराज भी अगर किसी को रेंट आउट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। ओके, सो कोई प्रॉब्लम इस चीज़ में नहीं है। ओके, सो I hope आपको ये एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का रहने वाला है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का होगा। कैंसर पीपल, जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का रहने वाला है। तो पहला कार्ड है ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है। The next card is awakening का कार्ड है। The next card over here is nine of cups का कार्ड है। The next card is renewal का कार्ड है। The next card over here is king of pentacles का कार्ड है। किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। The next is wise counsellor का कार्ड है and bottom of the deck पर बैलेंस का कार्ड है। देखिए, इस मंथ की स्टार्टिंग में ही जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आप बहुत ही ज़्यादा अटका हुआ महसूस करेंगे, आप बहुत ही ज़्यादा डिसहार्टेंड महसूस करेंगे। आपको ये फील होगा कि आपको सक्सेस नहीं मिल सकती है। अपनी इस एनर्जी को आपको ड्रॉप करने के लिए आपको किसी से काउंसलिंग लेनी चाहिए। वो पर्सन आपको गाइड करेंगे कि आपको किस तरह से पढ़ाई करनी है। फिर ट्रांसफॉर्मेशन शुरू होगी आपकी, और जो आपके सपने जिन्हें आपने सोच लिया था कि ये सपने कभी पूरे ही नहीं हो सकते हैं, उन सपनों को जीने का मौका आपको मिलेगा। अंदर से आपको फील होगा नहीं मैं ये चीज़ कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ठीक है। एक नए पैशन के साथ आपको पढ़ाई करनी है, अपने इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करना है, स्मार्ट वर्क करना है, हार्ड वर्क इतना करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और अपनी पढ़ाई के साथ अपने इमोशंस को अटैच करने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर स्मार्ट वर्क आपके लिए डेफिनेटली काम करेगा और बैलेंस्ड होकर पढ़ाई करनी है। क्या होगा उसके बारे में सोचकर पढ़ाई नहीं करनी है, अपने एफर्ट्स लगाने हैं आपको। आपका जो भी एग्जाम है वो डेफिनेटली क्लियर होगा। यूनिवर्सल एनर्जीज आपको सपोर्ट कर रही हैं यहाँ पर। और अगर आप कोई ऐसा एग्जाम दे रहे हैं जिसमें आपकी प्रमोशन हो सकती है या फिर आपकी जॉब लग सकती है, तो वो एग्जाम भी यहाँ पर आपका क्लियर होता हुआ नजर आ रहा है। सो I hope आपको आपकी पढ़ाई की एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी कैंसर पीपल। आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। What should be your mode of action? यहाँ पर मदर मैरी का कार्ड है और देखते हैं what should be your mode of action जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। The next card is voice of truth का कार्ड है। The next card over here is soul flame का कार्ड है। The next card over here is hope का कार्ड है। The next card over here is life force का कार्ड है and bottom of the deck पर डिवाइन हीलिंग का कार्ड है। ओके, सो आपका जो मोड ऑफ एक्शन मुझे नजर आ रहा है वो बहुत ही मतलब सेल्फ लव जैसा एसोसिएटेड मोड ऑफ एक्शन है। देखिए, इस मंथ में आपको अपने लिए शांति का चुनाव करना है। किसी के सामने ये साबित करने की ज़रूरत नहीं है कि आप सही हैं या आप गलत हैं, ऐसा कुछ भी किसी के सामने आपको साबित नहीं करना है। इस मंथ में अपने लिए बस शांति का चुनाव करना है। मदर हीलिंग इज पॉसिबल. इस टाइम पर आपको जो डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी है, यूनिवर्स की शक्ति तत्व है, उनसे हीलिंग मिलने वाली है, ठीक है। तो मेडिटेशन ज़रूर करनी है। इस मंथ में आप सच्चाई की आवाज़ बनने वाले हैं, मतलब आपको स्ट्रांग रहना है, अपने पर्पस पर फोकस करना है, आपको सच्चाई के लिए खड़े होना है। ये चीज़ बहुत डिफिकल्ट होती है। आपको अपने दिमाग में ये नहीं सोचना है कि अगर आपने सच्चाई का साथ दिया तो लोग आपको गलत भी समझ सकते हैं। लोग जो समझ रहे हैं समझने दीजिए, आपको सिर्फ सच की आवाज़ बनना है। ओके, ये है आपके लिए मोड ऑफ एक्शन। यहाँ पर सोल फ्लेम का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में आपको अपने अंदर से खोया हुआ हिस्सा रीडिस्कवर करना है। मतलब जब स्ट्रगल होती है ना, स्पेशली जो हमारा इमोशनल पार्ट होता है, उसे हम खो देते हैं, तो उसे रीडिस्कवर करना है। अपनी सोल के साथ इस तरह का कनेक्शन बनाना है जिस तरह का श्री राधा जी का श्री कृष्ण जी के साथ है। तब आपको अपनी लाइफ के अंदर हार्मनी एस्टैब्लिश होती हुई नजर आएगी। यहाँ पर होप का कार्ड है।
देखिए, इस मंथ में आपको हर एक चीज़ में होप रखनी है, उम्मीद पर दुनिया कायम है, होपलेस नहीं होना किसी चीज़ के लिए। अपने लिए अच्छे शब्दों का चुनाव करना है, सेल्फ लव प्रैक्टिस करना है और अपने डिवाइन वर्थ को आपको समझना है। और थर्सडे की जो मेरी एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। एंजलिक गाइडेंस मेरे दूसरे channel soul divine journey tarot पर आती है, उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। यहाँ पर लाइफ फोर्स का कार्ड है। अपनी लाइफ को ना जिंदा दिली से जीने की कोशिश करनी है, अपनी सेंशुअल पावर्स को बढ़ाना है, सेक्सुअल पावर्स को बढ़ाना है, जिससे कि आपको लाइफ जीने में मजा आए। ठीक है, यहाँ पर डिवाइन हीलिंग का कार्ड है। इस मंथ में अपने हार्ट चक्रा को ओपन रखना है, ज़्यादा सेंसिटिव नहीं रहना है, अपने आप को रिचार्ज करना है, खुद को हील करना है, क्योंकि आप दूसरों को सपोर्ट कर सकते हैं। अब ऐसे रोल में आ गए हैं। हार्ट चक्रा पर काम कीजिए, मेडिटेट कीजिए हार्ट चक्रा पर और इसे ओपन रखिए। ओपन रखने का मतलब ये होता है जो भी आपकी लाइफ के अंदर हो रहा है उसे एक्सेप्ट कीजिए और डिवाइन से इस चीज़ को लेकर कोई क्वेश्चंस मत कीजिए। और वेडनेसडे की जो मेरी एंजलिक गाइडेंस है उसमें जो भी उपाय मैं बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। सो I hope आपको ये भी एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी, आपका मोड ऑफ एक्शन आपको क्लियर हो गया होगा। वेडनेसडे और थर्सडे की एंजलिक गाइडेंस के जो भी उपाय हैं प्लीज़ वो ज़रूर फॉलो कीजिएगा। सो, आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में डिवाइन आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। इस मंथ में डिवाइन आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है जॉय एंड डिलाइट का कार्ड है। The next card is passion and pleasure का कार्ड है। The next card is staying focused का कार्ड है। The next card over here is view from above का कार्ड है। The next card over here is cleansing waters का कार्ड है। And bottom of the deck पर ग्राउंडिंग का कार्ड है। देखिए, डिवाइन इस मंथ में आपको सबसे इंपॉर्टेंट मैसेज ये देना चाहते हैं कि अपनी ईगो डाउन रखिएगा, आपको खुद को ग्राउंडेड रखना है, आपको डीप खुद को एक्सप्लोर करना है, अपनी रूट्स को एक्सप्लोर करना है, आप किस पर्पस से यहाँ पर हैं उस चीज़ को समझने की कोशिश करनी है। आप अपनी लाइफ में क्या चाहते हैं उसको लेकर आपको फोकस्ड रहने की ज़रूरत है। और अगर आपके सामने कोई भी चुनौती आती है तो उस प्रॉब्लम के बीच में जाकर आपको उसका सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। चीज़ों को ऊपर से देखने की कोशिश कीजिए। ऐसे आपको चीज़ों को देखना है जैसे ये प्रॉब्लम किसी और की लाइफ में है, आप तब उस चीज़ का अच्छा सॉल्यूशन निकाल पाएंगे। इस मंथ में आपको पास्ट की चीज़ों को भूलना है, अपनी वाइब्रेंट लाइफ फोर्स को एक्टिवेट करना है, ठीक है। जिंदा दिली से जिंदगी जीनी है, ये मैसेज है डिवाइन की तरफ से आपके लिए। बहुत जल्द आपके जीवन के अंदर खुशियां ही खुशियां होंगी, आपकी लाइफ को आप कंप्लीटली इंजॉय कर पाएंगे। ये ब्लेसिंग है डिवाइन की तरफ से आपके लिए। और इस मंथ में अपने दिल को खोलना है, मतलब एक्सेप्टेंस की एनर्जीज में रहना है। ये डिवाइन का मैसेज है आपके लिए। सो आई होप आज की जो ये रीडिंग है आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए-नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। इस रीडिंग को आप ज़रूर शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। एंड uh, मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो, उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसे सभी रीडिंग्स मैं अपने उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन वहाँ के लिए भी मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.